Hello everyone, welcome to Chem Rankers. जैसा कि अभी अब अपने फर्स्ट लेक्चर में मैंने आपको periodic table कैसे याद करना है वो पूरा एकदम से रटा दिया था, राइट। अगर आपने वो वीडियो देखी है तो ठीक है, वरना मैं उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अभी दे दूँगी, आप उसको देख सकते हैं। तो आपको ये तो याद हो गया कि हमें periodic table कैसे याद करनी है, कौन सा एलिमेंट कहाँ अवेलेबल है। मैंने ये भी बताया कि आप एटॉमिक नंबर्स तक याद रख सकते हैं। लेकिन अब क्वेश्चन ये आता है कि कुछ ऐसा भी पता चल जाए कि हम उनके electronic configuration को लिखना सीख जाएँ, राइट। मान लीजिए हमें कुछ ऐसा क्वेश्चन अटेम्प्ट करना पड़ गया कि जिसमें हमें उसके पूरे electronic configuration की ज़रूरत पड़ रही है, तो उसमें हमें प्रॉब्लम हो सकती है, क्योंकि बहुत सारे फैक्टर आप आगे ऐसे पढ़ेंगे जैसे इनर्ट पेयर इफेक्ट, तो उसमें आपको एक लेवल तक electronic configuration लिखना पड़ सकता है। तो आज हम ये देखेंगे, ऐसी trick पता करेंगे कि किस तरीके से हम बहुत कम टाइम में किसी भी एलिमेंट का electronic configuration लिख सकते हैं। तो ये हमारा टेलीग्राम लिंक है, आपको अगर नोट्स चाहिए तो आप यहाँ पे हमसे ज्वाइन हो सकते हैं और रिक्वेस्ट भेज सकते हैं। Okay, so let's get started. Look, पहला क्वेश्चन ये आता है कि electronic configuration है क्या। देखिए, इट्स डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, ये केवल इलेक्ट्रॉन्स का डिस्ट्रीब्यूशन है ऑफ एन एटम और molecule in atomic to molecular orbitals. See, जो हमारी जो, अ, सबसेल्स हैं एस पी डी एफ, तो आप जो इलेक्ट्रॉन्स का डिस्ट्रीब्यूशन करते हैं कि कितने इलेक्ट्रॉन्स हमारे एस में जाएँगे, कितने पी में, कितने डी में, राइट। तो वो जो डिस्ट्रीब्यूशन का एक जो सीक्वेंस आता है उसी को हम बोलते हैं electronic configuration. इसको फाइंड आउट करने के tricks में, अ, आपको कुछ स्टेप फॉलो करने हैं। सबसे पहले आपको क्या करना है, मान लीजिए आपको, आपको दे दिया है कोई भी एलिमेंट, आपको दे दिया है, चाहे बिस्मथ दे दिया हो, चाहे कोई भी एलिमेंट आपको दे दिया है। सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि उस एलिमेंट का एटॉमिक नंबर क्या है, ठीक है। एटॉमिक नंबर नहीं दिया है, क्वेश्चन इस टाइप से भी पूछ लेता है, केवल आप, आपको नाम दे देता है तो आपको एटॉमिक नंबर पता होना चाहिए। सबसे पहले आप एटॉमिक नंबर फाइंड आउट करेंगे। मैंने बता रखा है जो trick है पहले लेक्चर की, उसमें बता रखा है कैसे आप एटॉमिक नंबर लिख सकते हैं, ठीक है। उसके बाद आप उस एटॉमिक नंबर को आप इनर्ट गैस से कंपेयर करेंगे, ओके। उसके बाद आप चेक करेंगे कि उसमें N minus, N minus two F या फिर एन माइनस डी है या नहीं। देखिए, अगर हमारा जो एलिमेंट लो, लोअर एलिमेंट होगा, मतलब उसमें जस्ट उसमें, अ, एन बराबर टू तक ख़त्म हो जाएगा केस, तो फिर तो हमारा डी तो थ्री से स्टार्ट होता है, ठीक है, तो डी उसमें होगा ही नहीं। या फिर मान लीजिए कि हमारा जो एफ है वो फोर से स्टार्ट होगा, तो उस टाइम पे हमारा एफ होगा ही नहीं। मान लो लोअर एली एफ जो है वो हायर एलिमेंट्स में आता है जिनका एटॉमिक नंबर बहुत हाई होता है, ठीक है। तो आपको देखना पड़ेगा कि हमारा एन कितना है, वो बताएगा कि एफ होगा या नहीं होगा। उसके बाद आप क्या चेक करेंगे कि जो आउटर सेल है उसकी आप फिलिंग कर लेंगे। वो टेबल के बेसिस पे बहुत ईजी होती है, मैं अभी बता दूंगी। और फाइनली जो बचे हुए अब एलिमेंट्स हों, जो बचे हुए इलेक्ट्रॉन्स होंगे वो डी या एफ जो भी प्रेजेंट होगा उसमें फिल कर दिए जाएंगे। तो एक एग्जाम्पल देख लेते हैं, उससे सब कुछ क्लियर हो जाएगा। देखिए, हमने एलिमेंट्स कौन सा उठाया है, टी एल। हमने एलिमेंट्स टी एल उठाया है। मान लीजिए हमें क्वेश्चन दे दिया कि write down the electronic configuration of T L, तो आपको पहले एटॉमिक नंबर पता करना है। तो देखिए टी एल किसका है, हमने आपको क्या बताया था, बैगन, आलू, गाजर, इन तेल, ठीक है। Then B A L G A I N T L. अभी आपको पता चल गया कि ये किसका है, बोरॉन फैमिली का है। पहला बात आपको क्या पता चला कि ये बोरॉन फैमिली का है, बोरॉन फैमिली का पता चला। बोरॉन फैमिली का पता होने के बाद आपको जो सबसे छोटा वाला है फाइव बी, ये तो आपको याद करना ही पड़ेगा, ये तो एक रो तो हर कोई याद कर लेगा, ठीक है। Five B, six C, seven N, eight O, इतना तो याद कर ही लेंगे आप। तो आपको पता चल गया कि ये क्या है, फाइव बी, मतलब बोरॉन फैमिली का है, जिसका एटॉमिक नंबर आपका कितना है, फाइव। अभी मैंने आपको सीक्वेंस बताया, सीक्वेंस मैंने बताया, देखिए सीक्वेंस एस, डी और पी तीनों में अलग-अलग होते हैं। एस में आपको two eight eighteen, eighteen two eight eight eighteen thirty two करना पड़ता है, लेकिन पी में आपका क्या होता है, eight eighteen eighteen thirty two होता है। ये मैंने टेबल में क्लियर किया है, प्लीज़ वहाँ पे चेक करिए एक बार। ओके, तो इसमें पी ब्लॉक में आपको eight eighteen eighteen thirty two करना होता है। तो आप फाइव में आपने क्या किया, एट को ऐड किया, थर्टीन आ गया, तो एल्यूमिनियम का कितना है, तेरह। अब इसमें अठारह ऐड किया तो आपके पास कितना आ गया, थर्टी वन, इकतीस, जो आपका कितना है जी ए का। उसमें आपने फिर से एट्टीन ऐड किया, फोर्टी नाइन, जो आपका किस, किसका है, I N का, थर्टी टू ऐड किया, एट्टी वन। अभी आपको क्या मिल गया जल्दी, देखिए अभी मैं एक्सप्लेन कर रही हूँ, जब आप क्विकली करेंगे ना आपके दिमाग में सारा कंसेप्ट फीड हो चुका होगा ना, उस टाइम पे आपको जस्ट सेकंड्स लगेंगे, जस्ट सेकंड्स, ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। तो फाइनली आपको क्या पता चल गया कि जो टी एल है उसका एटॉमिक नंबर कितना है, एट्टी वन, एट्टी वन पता चल गया। अभी दूसरा स्टेप आपका क्या है कि आपको इसे इनर्ट गैस से कंपेयर कराना है। इनर्ट गैस मैंने बताया था, याद करने का तरीका ही बताया था, हेमा, नेहा और करीना, ये तीनों एक्ट्रेसेस हैं, हेमा, नेहा धूपिया और करीना, ठीक है। तो इनकी ज़िंदगी बहुत रंगीन है, बहुत कलरफुल है। तो हेमा, नेहा और करीना एक्सरे रंगीन, राइट। तो helium, neon, argon, krypton, xenon, radon, ये मैंने बताया था। अब जल्दी से अगर आपको इनका पता है एटॉमिक नंबर तो ठीक है, नहीं पता है तो इनका भी आप लिख सकते हैं। पहले आपने एट ऐड किया, एट ऐड किया, एटीन, एटीन, थर्टी टू, तो फाइनली आपको क्या मिला, फाइनली आपको मिला कि जो आपका टी एल है वो एक्स सी और आर एन के बीच में है, ठीक है, एक्स सी और आर एन के बीच में है। चलिए आगे देखते हैं।
जब आपको ये पता चला कि इन दोनों के बीच में है तो लोअर वाला आप उठा लेंगे। कौन सा? लोअर वाला। जैसे कि मैंने यहाँ पे क्या उठाया, हमने एक्स ही उठाया जो 81 से लोअर है, 54 है जिसका एटॉमिक नंबर 81 से कम है, एट्टी एट्टी वन से कम है, वो हमने उठा लिया। अब हमें ये पता चल गया था, देखिए यहाँ पे, देखिए यहाँ पे ये पता चल गया था कि एन की वैल्यू कितने तक हमने कवर कर ली इनर्ट गैस में, वन टू थ्री फोर फाइव, मतलब एक्स तक अगर हम उठाएंगे तो एन बराबर पाँच तक कवर हो चुका है। मतलब अगर हम डायरेक्ट एक्स ही लिख देंगे, जिनॉन लिख देंगे, तो एन बराबर पाँच तक इलेक्ट्रॉन हम एक्स में फिल कर चुके हैं, हमें उसे ओपन फॉर्म में लिखने की जरूरत नहीं है, ठीक है। देखिए तो एन बराबर फाइव तक हम जिनॉन में कवर हमने कर लिए। अब हम आएंगे किस पे, एन बराबर सिक्स पे, मतलब हमें एन बराबर सिक्स से स्टार्ट करना होगा। एन बराबर सिक्स से हमें स्टार्ट करना है। अब हम ये चेक करेंगे कि इसमें एफ और डी होगा या नहीं। देखिए एन माइनस टू किया फोर, तो फोर पे एफ होता है, थ्री पे एफ नहीं होता, फोर पे एफ होगा, फाइव पे एफ होगा, सिक्स पे एफ होगा, मतलब फोर से एफ स्टार्ट होता है। और हमने एन माइनस वन किया जो अपना फाइव डी है, और डी तो अपना थ्री से स्टार्ट हो जाता है, तो थ्री डी होगा, फोर डी होगा, फाइव डी भी होगा, ठीक है। तो अपना क्या है, फोर एफ है, फाइव डी है, मतलब इसमें दोनों अवेलेबल हैं, इतना हमको पता चल गया। तो फाइनली हमने कितना लिख लिया, इतना लिख लिया हमने, इतना केवल इतना लिख लिया, क्योंकि हमको पता है एन एस फिल होने, देखिए हमें ये बात पता है कि एन एस फिल होने के बाद ही एन माइनस टू एफ और N minus one D fill होते हैं। प्लीज़ अगर नहीं पता है तो अफवाह रूल्स पढ़ लीजिए, अगर वो भी नहीं पता है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं अफवाह रूल्स को भी एन प्लस एल रूल से, look N plus L rule अगर ये पढ़ा है तो ठीक है, वरना मैं एक बार बता देती हूँ। एन क्या है, एन प्रिंसिपल क्वांटम नंबर है, और एल जो है वो एन से जो आ, मिलता है, ठीक है। तो एन प्लस जिस सॉरी देखिए अफवाह रूल्स ये कहता है कि जिस ऑर्बिटल की एनर्जी कम होगी उसमें इलेक्ट्रॉन पहले फिल होगा, और उसने एक सीक्वेंस दे दिया है, आपको सीक्वेंस याद नहीं हो रहा है तो उसके लिए भी मैं trick बता दूंगी, एन प्लस एल रूल आप फॉलो कर सकते हैं, ठीक है। जैसे अगर आपको ये पता करना है, आपको पता करना है कि सिक्स एस और फोर एफ इन दोनों में किसकी एनर्जी कम है, जिसकी एनर्जी कम होगी उसमें इलेक्ट्रॉन ज़्यादा फिल होंगे। तो उसके लिए आप देखिए इसमें एन की वैल्यू कितनी है आपकी सिक्स, सिक्स, और एस के लिए एल की वैल्यू कितनी होती है जीरो, इसमें एन की वैल्यू कितनी है फोर, और एफ की वैल्यू कितनी होती है, S P D F zero one two three three. तो ये तो आपका सिक्स, ये आपका सेवन, सेवन ज़्यादा हो गया। इसका मतलब है कि फोर एफ की एनर्जी ज़्यादा है सिक्स एस से, इसी वजह से सिक्स एस पहले फिल हो जाता है, उसके बाद फोर एफ फिल होगा। समझ में आ रहा है एन प्लस एल रूल? आपको एफ वाई रूल्स में भी ऐसे सीक्वेंस रटने की ज़रूरत नहीं है, एन प्लस एल से आप निकाल सकते हैं कि किसकी एनर्जी कम है किसकी ज़्यादा। Okay, are you getting my point? चलिए स्टार्ट करते हैं आगे। तो अभी आपने इतना राइट डाउन कर लिया, इतना राइट डाउन कर लिया आपने, आपको इतना पता है कि सिक्स एस टू आ जाएगा, ये तो फिल हो जाएगा, फोर एफ अभी पता नहीं, फाइव डी हमको पता नहीं, सिक्स सिक्स पी भी नहीं पता, ठीक है, सिक्स पी भी नहीं पता। भाई अब आप कह सकते हो कि आपको ये कैसे पता चल गया कि पी आएगा, क्योंकि ये बोरॉन फैमिली का है और बोरॉन का Electronic Configuration लिखना आपको आएगा, कोई बड़ी बात नहीं है, क्योंकि इसमें केवल पाँच ही है, पाँच को तो आप फिल कर सकते हैं, टू कॉमा थ्री और थ्री क्या होगा, one S two, two S two, two P one. इसका मतलब है कि इसमें टू पी वन है, मतलब हर किसी के बाहर वाले में पी में एक इलेक्ट्रॉन होगा। देखिए तो फाइनली हम कहाँ तक लिख ले गए, हम यहाँ तक लिख ले गए बोरॉन फैमिली का पता होने की वजह से। इतना हमने कंप्लीट कर लिया, इतना आपने कंप्लीट कर लिया। देखिए यार प्लीज़ पैनिक मत होइए, ये आप जस्ट कुछ सेकंड में ही लिख ले जाएँगे जब सारे कंसेप्ट आपके दिमाग में फीड हो जाएँगे। अभी आपको क्या करना है, आपने पहले 81 था, 81 में से जब आपने जिनॉन का 54 को माइनस किया तो आपके पास 27 बचा। अभी आपने यहाँ पे ये टू प्लस वन थ्री और फिल कर दिया, मतलब अभी आपके पास क्या बचा, अभी आपके पास बचा 24। 24 बचा होने के बाद अब आप आएँगे एफ और डी की फिलिंग पे। तो आप जब एफ फिलिंग कर देंगे तो एफ कितनी होती हैं, सात, सेवन ऑर्बिटल्स होती हैं एफ में, seven orbitals, seven multiplied by two मतलब फोर्टीन इलेक्ट्रॉन्स इसमें फिल हो जाएँगे। फोर्टीन यहाँ फिल कर दो, फिर 24 में से 14 कर दो, 10 इलेक्ट्रॉन और बचे। अब क्या करेंगे, अब हम डी पे आएँगे। डी ऑर्बिटल कितनी होती है, पाँच, फाइव मल्टीप्लाइड बाई टू, क्योंकि एक ऑर्बिटल्स में केवल दो इलेक्ट्रॉन रह सकते हैं, इसलिए डी में पूरी की पूरी टेन फिलिंग हो जाएगी। तो this is the final electronic configuration, this is the final electronic configuration. देखिए कितने कॉम्प्लिकेटेड Electronic Configuration को आपने कितनी ईजिली लिख लिया, तो बहुत ईजी था। I hope आपको समझ में आया होगा। सो trick अगर आपको अच्छी लगी हो तो then please subscribe my channel and share this lecture. Okay, thank you very much.